हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आज और ये लास्ट वीडियो है इस साल का, मतलब कि 2022 का। अब हम लोग मिलेंगे 2023 में। तो happy last day of the year 2022 और happy new year in advance 2023। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये हो गया। अब हम लोग देखेंगे CDP का 11/1 मतलब कि 11 जनवरी 2022 का जो पेपर हुआ था उसका सेकंड पार्ट। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला दिया गया है समावेशन को बढ़ावा देने के लिए क्या आवश्यक है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला, फर्स्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा 1 और 2, मतलब कि लचीला पाठ्यक्रम और गम्य इमारतें। ठीक है, तो इस पे दिया गया है, देख लेते हैं। लचीला पाठ्यक्रम से एवं गम्य इमारतें समावेशन को बढ़ावा देने के लिए आवश्यक है। लचीलापन होने से पाठ्यक्रम में परिवर्तन करने की क्षमता के रूप में परिचालित होता है। पाठ्यक्रम की रचना में ज्ञान, कुशलता और भावनाओं के उन विस्तृत क्षेत्रों का समावेशन किया जाना चाहिए जो बालक की व्यक्तिगत भिन्नता की दृष्टि से विकास की प्रक्रिया को विकसित कर सके। फिर गम्य इमारतें उन बालकों के लिए अति आवश्यक होती है जो शारीरिक रूप से अक्षम हो और इससे उनका सुविधापूर्ण आवागमन सुनिश्चित हो सके और चुनौतीपूर्ण स्थिति में कमी आती है। समावेशन द्वारा विशेष आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सामान्य छात्र और दिव्यांग को सामान्य अवसर प्रदान किया जाए। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और अभी आप लोगों को मैं पहले बता दूं कि अभी लमसम 2 दिन बाद या न्यू ईयर में ही मान लीजिए, न्यू ईयर 2 या 3 तारीख को मैं सारा मतलब कि 2021 में, सॉरी 2022 में और 21-22 का जो ये CTET का जो क्वेश्चन आए थे अलग अलग, जैसे कि पियाजे के जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग एक जगह नोट डाउन मतलब कि पूरा PDF बना के आप लोग को प्रोवाइड करेंगे और उससे हम लोग एक एक क्वेश्चंस को देखेंगे क्या कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है और कितना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसका हो गया, जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट पर्सन है उनको देखेंगे ऐसे ही। और फिर इसके बाद 2005 जो NCF है 2005, इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे और फिर NEP 2020। ठीक है, तो जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आए थे वो सारा सारा हम लोग PDF में देखेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस पे दिया गया है दोहराव और बार बार किए जाने वाले व्यवहार निम्नलिखित में से किसकी विशेषता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, स्वलीनता की विशेषता है ये। ठीक है, तो ये किसकी विशेषता हो जाएगी, स्वलीनता की। और स्वलीनता क्या है, एक विकासात्मक विकलांगता है जो प्रभावित करता है कि एक दूसरे एक दूसरे लोगों के साथ किस प्रकार संपर्क करता है। इसका सामाजिक हानि, बोलचाल की कठिनाइयों और प्रतिबंधित दोहराव व्यवहार के टकसाली रूप में पहचाना जाता है। स्वालीनता से पीड़ित कुछ लोग अपेक्षाकृत स्वतंत्र जीवन जीने में सक्षम होते हैं, लेकिन कुछ दूसरों के पास सीखने की विकलांगता हो सकती है और उन्हें जीवन भर के लिए विशेषज्ञों की जरूरत होती है। ठीक है, तो इसका ज़्यादा कुछ इम्पोर्टेंट इस पर है भी, हल्का ही से ज़्यादा नहीं है, कुछ वैसा नहीं है, नॉर्मल लैंग्वेज चाहिए तो। फिर इस पे दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उन विद्यार्थियों के समावेशन में मदद करेंगे जिन्हें ध्यान <clears throat> न्यूनता अतिक्रियाशीलता विकार है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। ठीक है, ए ऑप्शन में दिया गया है कार्यों को छोटे प्रबंधीय भागों में तोड़ना। ठीक, तो इस पे ये दिया गया है, तो इसमें है कार्यों को छोटे प्रबंधीय भागों में तोड़ने का विकल्प उन विद्यार्थियों के समावेशन में मदद करेगा जिन्हें ध्यान न्यूनता अति क्रियाशीलता विकार है या एक ऐसा विकार है जो व्यवहार में अति सक्रियता पैदा कर सकता है। इससे ग्रस्त लोग एक कार्य पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं तथा लंबे समय तक बैठने में परेशानी का सामना करते हैं। इससे ग्रस्त बच्चे अत्यधिक सक्रिय हो सकते हैं और अपने आवेगों को नियंत्रित नहीं कर पाते। इसीलिए ऐसे छात्रों को विभिन्न छोटे-छोटे कार्यों में संलग्न करना चाहिए जिससे वह अपना ध्यान कार्यों पर रख सके, उसे करते रहें। ठीक है, फिर इसके बाद क्वेश्चन दिया गया है उन विद्यार्थियों के सफल समावेशन के लिए जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग से हैं, एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए। ठीक है, तो याद रखिए जब भी कमजोर वर्ग का है ये तो, और देखिए क्या करेंगे, पहले तो ऑप्शन ही देख लेते हैं, इसका सी ऑप्शन हो जाएगा। तो इस पे क्या दिया गया है, उनकी सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि का सम्मान करके उन्हें स्वीकार करना चाहिए। ठीक है, तो गरीब बच्चा है तो उसकी गरीबी का मतलब मजाक नहीं उड़ाना चाहिए और उसको आदर कर मतलब कि अच्छे से उसका ख्याल रखें। ख्याल रखने का मतलब इन the sense उसकी एक तरीके से देखी रेख करें। ठीक है, ज़्यादा उसको किसी से मतलब कि सम्मान करें उसका, और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हेल्प करनी चाहिए। इन विद्यार्थियों के सफल से समावेशन के लिए जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग है, एक शिक्षिका को उनके सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि का सम्मान करके उन्हें स्वीकार करना चाहिए। सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को एक कक्षा के माहौल की आवश्यकता होती है जो उनके सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान को महत्व देते या देता है, क्योंकि इस पृष्ठभूमि के बच्चों में अच्छे संज्ञानात्मक विकास और ध्वन्यात्मक जागरूकता, शब्दावली, पढ़ने के अधिग्रहण के बुनियादी कौशल आदि की कमी होती है। फिर है सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से तात्पर्य न केवल निम्न आय से है बल्कि निम्न शैक्षिक उपलब्धि, गरीबी, खराब व्यवस्था, खराब स्वास्थ्य और वित्तीय असुरक्षा आदि से भी है। ठीक है, तो देखिए जो गांव के लोग होते हैं, गांव के बच्चे हैं, उनमें आप लोगों ने देखा होगा, क्योंकि गांव में क्या है, ज़्यादा विकास तो है नहीं, अब होने लगा है। पहले कमाई भी किससे होती थी, किसानी से होती थी। जितना किसान कमाते थे, किसके वहीं पर गाँव में क्या है, किसानी तो हो गया, किसान हो गया, गाय बाय हो गई, तो उसी से जितना उनको धन मिलता था उसी से वो अपना गुजारा करते थे। ठीक है, तो ज़्यादा हाई फाई तो रहता नहीं था, बट अब का माहौल बहुत चेंज हो गया है, गांव में भी अच्छा खासा चेंजमेंट आ चुका है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन इस पे दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दी गई विशिष्ट अधिगम से वरीयता वाले विद्यार्थियों के समावेशन हेतु यथोचित संयोजन रणनीति का सही युग्म है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। ठीक है, और डी ऑप्शन में दिया गया दृश्य विषय वस्तु को व्यवस्थित करने के लिए मानचित्र और प्रवाह चार्ट का उपयोग विशिष्ट अधिगम वरीयता वाले विद्यार्थियों के समावेशन से हेतु यथोचित संयोजन रणनीति है। दृश्य का अर्थ है देखने योग्य, पता है सबको। इसका अभिप्राय यह हुआ कि वे उपकरण हैं जिन्हें छात्र देख सकते हैं। इसका संबंध नेत्रों से है। श्यामपट्ट चिन्ह, मानचित्र और मूक चित्र, चित्र विस्तारक यंत्र आदि मानचित्र ऐतिहासिक घटनाओं व भौगोलिक स्थान के अध्ययन के लिए प्रयुक्त होते हैं। जैसे नक्शे के माध्यम से दर्शाना कौन सा देश कौन सी भाषा भाषी है, किस प्रदेश में कौन सी भाषा बोली जाती है आदि। प्रवाह चार्ट जो किसी प्रक्रिया का एक योजनाबद्ध निरूपण है और जिसमें किसी समस्या के चरण दर चरण समाधान होते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद है क्वेश्चन, अभिकथन दिया गया है, अधिगम में बच्चों द्वारा देखे और अनुभव किए गए तत्वों के बीच संबंध स्थापित करने की प्रक्रिया शामिल है। ठीक है, रीजन दिया गया है बच्चे रेखीय तरीके से सीखते हैं और ना कि चक्रीय तरीके से। तो इसका आंसर हो जाएगा A is true but R is false. ठीक है, तो इसका देख लेते हैं क्या दिया गया है। अधिगम में बच्चों द्वारा देखे और अनुभव किए गए तत्वों के बीच संबंध स्थापित करने की प्रक्रिया शामिल है। अधिगम प्रक्रिया सदैव ही उद्देश्यपूर्ण होती है। कैसी होती है? उद्देश्यपूर्ण होती है, जो व्यक्ति के समायोजन तथा अनुकूल के अनुकूलन के लिए तैयार रहती है और तैयार करती है। और इस पे दिया गया है अधिगम बच्चों के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से अर्जन किए गए ज्ञान तथा उसके द्वारा प्राप्त विभिन्न प्रकार के अनुभवों के बीच समायोजन से स्थापित करता है। अर्थात अधिगम समायोजन से एवं अनुभवों का क्या है, एक ये संगठन है। बच्चे रेखीय तरीके से ना सीखकर चक्रीय तरीके से सीखते हैं। चक्रीय तरीके से छात्र सामान्य से विशेष, देखिए ये ध्यान दीजिएगा, समान से विशेष की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, अब ये इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चक्रीय तरीके से छात्र किस ओर बढ़ते हैं, तो समान से विशेष की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति निम्नलिखित में से किसको प्रस्तावित नहीं है। ठीक है, अब देखिए जो मैं बताना चाह रहा था वो ये है कि जैसे कि क्वेश्चन ये पूछा गया नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का, ठीक है, 2020 का। अब ये जो टॉपिक है ये इससे क्वेश्चन कंफर्म है कि पूछा ही जाएगा, चाहे एक आए चाहे दो आए। तो अब ये जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए थे तो मैं क्या करूंगा, देखिए ऐसे टॉप मतलब कि पॉइंट वाइज पूरे पूरे ये नोट डाउन कर लूंगा। ठीक है, तो 2021 जो लास्ट दिसंबर से स्टार्ट हुआ था और इसके बाद जनवरी के जितने भी पेपर हुए हैं उनमें पूरे पूरे जितने भी क्वेश्चंस इसके आए हैं सारे सारे एक जगह मैं बता दूंगा आपको। ठीक है, फिर इस पे इस वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए, जिसका ऑप्शन है सेकंड और फोर्थ। और इस पे दिया गया राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के विषय वस्तु में बढ़ोतरी एवं मानकीकृत पाठ्यचर्या शिक्षा शास्त्र व मूल्यांकन को प्रस्तावित नहीं किया गया है, बल्कि यह सीखना है कि कैसे सीखना है एवं 360 डिग्री समग्र प्रगति रिपोर्ट कार्ड पर बल दिया गया है। इसलिए यह नीति सीखने के लिए समस्त सतत मूल्यांकन पर जोर देती है। इसके अनुसार सभी छात्रों को सीखने के लिए विविध प्रकार के अनुभव उपलब्ध कराए जाएं और सीखने के लिए अच्छे बुनियादी ढांचे और उपयुक्त साधन उपलब्ध कराए जाएं। ठीक है, अब देखिए बुनियादी ढांचा और उपयुक्त साधन, जैसे कि छोटे बच्चे हैं तो उनको क्या करें, खिलौने से सिखाएं। खिलौने से सिखाने का मतलब है जैसे कि अब जैसे कि फ्रूट्स बताने हैं तो फ्रूट्स क्या चित्र से बताएं, चित्र के अलावा जो प्लास्टिक वाले आते हैं उससे भी बताएं। बॉल हो गई तो बॉल दिखाएं, शो करें, जिससे कि वो जल्दी से जल्दी पहचानें। ठीक है, शैक्षिक प्रणाली ऐसी हो जिससे बच्चे तर्क संगत विचार और कार्य करने में सक्षम बन सकें। फिर इसके बाद क्वेश्चन दिया गया है 23, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विद्यार्थियों के चिंतन को सुसाध्य नहीं करता है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन। ठीक है, और इसमें दिया गया समझने की बजाय रटने की ओर लक्ष्य करना और विद्यार्थियों के चिंतन को सुसाध्य नहीं करता है, बल्कि अवधारणात्मक समझ आधारित होना चाहिए। इसमें क्या होता है, विद्यार्थियों की इंद्रियों के माध्यम से जागरूक होने की क्षमता शामिल है। अधिगम के हस्तांतरण पर आधारित गतिविधियां देना, स्वनियमन और चिंतनशील होने के अवसर देना, नई जानकारी को पूर्व ज्ञान से जोड़ना आदि विद्यार्थियों के चिंतन को सुसाध्य बनाते हैं और विद्यार्थियों को स्वतंत्र रूप से सोचने के लिए और इनको स्वयं के सीखने की निगरानी करने का तरीका सिखाना चाहिए और प्रायः और त्रुटि करके सीखने को बढ़ावा देना चाहिए। ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जब भी कोई गलती करता है तो उससे वो सीखता है। ठीक है, गलती से ही आगे पढ़ाई होती है और ये भी एक क्या है, अधिगम का पार्ट है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और फिर क्वेश्चन दिया गया डैश और डैश वातावरण की स्थापना विद्यालय में अधिगम का एक अनिवार्य हिस्सा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, सहयोगात्मक और सहकारात्मक। तो ये भी क्या हो जाएगा, एक अधिगम का हिस्सा है। तो क्योंकि विद्यालयों में व्यक्तिगत भिन्नता होती है, अर्थात प्रत्येक बालक की सोच, उनकी परिस्थिति, विचार, क्या कह दिया गया, परिस्थिति, विचार और व्यवहार आदि एक जैसे नहीं हो सकते, इसीलिए छात्रों के साथ समन्वय स्थापित कर सहयोगात्मक वातावरण का निर्माण किया जाता है। सहयोगी वातावरण होने से छात्र एक दूसरे की योग्यता में वृद्धि करते हैं और सीखने में मदद करते हैं। प्रत्येक विद्यार्थी सहकारिता द्वारा अग्रसर होने का प्रयास करता है, अतः छात्र स्वयं सीखता है और तथा दूसरों को सिखाता है। ठीक है, फिर क्वेश्चन नेक्स्ट दिया गया है, इस पे है संप्रत्यों की प्रस्तुति का क्रम क्या होना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा सरल से जटिल की ओर। तो इस पे क्या दिया गया, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स होना चाहिए। शिक्षक को कक्षा में पढ़ाते समय पहले सरल पाठ्य वस्तु प्रस्तुत करके धीरे धीरे कठिन की ओर बढ़ना चाहिए। ठीक है, अब कैसे मान लीजिए, ऐसे मान लीजिए, क्या है, स्टार्टिंग कहाँ से हुई, यहाँ से हुई, तो शुरू कहाँ से हुआ, नीचे से स्टार्ट हुआ, फिर इसके बाद हाई लेवल पे जाते जाइए। ठीक है, फिर इसके बाद है, इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आप मान के चलिए अलजेब्रा भी मान सकते हैं। पहले आपको क्या पढ़ाया जाएगा, पहले आपको सिर्फ प्लस माइनस करना सिखाया जाएगा अलजेब्रा में, जो एक्स एक्स वाली क्वेश्चंस होते हैं। ठीक, फिर इसके बाद आपको वर्ड्स प्रॉब्लम आ जाएंगी। ठीक है, तो ये थोड़ा सा लेवल हाई हो जाएगा। फिर इसके बाद इस पे दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, और इसमें दिया गया निम्न में से कौन सा विद्यार्थियों के समस्या समाधान कौशलों को सुसाध्य करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, समरूपक चिंतन, एनालॉजिकल थिंकिंग विद्यार्थियों के समस्या समाधान कौशल को सुसाध्य करता है। चिंतन एक मानसिक प्रक्रिया है। किसी समस्या के समाधान हेतु हम अपने मस्तिष्क में जो लगातार विचार करते रहते हैं वही चिंतन है। समरूपक चिंतन से तात्पर्य किसी समस्या के समाधान हेतु मिलते जुलते या अनुरूप चिंतन करना है। समस्या समाधान के द्वारा विद्यार्थी ज्ञान को प्राप्त करता है। इससे विद्यार्थी चुनौतीपूर्ण स्थिति के निर्माण द्वारा सीखने की ओर प्रेरित करता या होता है। ठीक है, फिर इसका क्वेश्चन नंबर 27 है और इस पर दिया गया विद्यार्थियों द्वारा की गई त्रुटियों पर प्रतिक्रिया देने का कौन सा तरीका संरचनात्मक है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। और इस पे दिए गए संकेत और इशारा। ठीक है, संकेत और इशारा देकर विद्यार्थियों को अपनी त्रुटियों खुद खोजने में मदद करना, विद्यार्थियों द्वारा की गई त्रुटियों पर प्रतिक्रिया देने का संरचनात्मक तरीका है। जब विद्यार्थी अपनी त्रुटियों की खोज स्वयं करेंगे तो आगे इस प्रकार की त्रुटियों की संभावना कम होती है। ठीक है, अब इस पे क्वेश्चन से सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैथ का लगता है कि जब आप प्रैक्टिस, पहले क्या होगा, क्वेश्चन दिया गलत हो गया कोई बात नहीं, फिर इसके बाद क्वेश्चन दिया अगर फिर भी गलत हो गया कोई बात नहीं, बट जो भी पहली गलती है वो दोबारा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो इससे क्या होगा, जब आप गलती करके उसको ट्राई करेंगे फिर दोबारा जब गलती नहीं होगी तो वो फिर क्या है आगे बढ़ता जाएगा, प्रोसेस होता जाएगा और लास्ट टाइम में आप बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट बन जाएंगे। ठीक है, फिर करके सीखने द्वारा बालक किसी भी कार्य को स्वयं करने का अभ्यास करता है और ज्ञान सुगमता से प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार अर्जित ज्ञान या अनुभव अधिक स्थायी होते हैं। विद्यार्थियों द्वारा स्वयं अपनी त्रुटियों का निराकरण करना उन्हें प्रोत्साहन प्रदान करना यह करता है। फिर इसका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, कभी कभार व्यक्ति का सामाजिक अस्मिता पर आधारित रूढ़िवाद विद्यार्थियों में असमानताओं की मान्यताएं पैदा कर देती है। इस तरह के नकारात्मक रूढ़िवादों का प्रभाव कम करने के लिए शिक्षिका को क्या करना चाहिए? इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। और इस पे दिया गया है कभी कभार व्यक्ति का सामाजिक अस्मिता पर आधारित रूढ़िवादी विद्यार्थियों में असमानताओं की मान्यता पैदा कर देती है। इस तरह के नकारात्मक रूढ़िवादियों का प्रभाव कम करने के लिए शिक्षिका को इस बात पर बल देना कि अधिकांश प्रयास पर प्रभावी रूप से निर्भर है और प्रयास के द्वारा विद्यार्थियों की स्थायी अधिगम के लिए प्रेरित किया जा सकता है। विद्यार्थियों को अधिगम प्राप्ति हेतु करके सीखने का प्रयास या प्रयास करते रहना चाहिए, जिससे उन्हें प्राप्त अनुभव अधिक समय तक रहेगा। बार बार प्रयास करने से विद्यार्थियों में विभिन्न प्रकार की क्षमताओं का विकास होता है। ठीक है, जैसे बताया कि प्रैक्टिस जब करते रहेंगे तो आपको खुद ही समझ में आएगा कि कैसे क्या क्वेश्चन सॉल्व करना है। और फिर इसके बाद क्या है, विभिन्न प्रकार की क्षमताओं का विकास होगा तथा साथ में कार्य करने में उन्हें असमानताओं से भी दूर किया जा सकता है। ठीक है, जैसे कि प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपकी स्पीड भी बढ़ जाएगी उस पर और आप तुरंत देखते ही क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे।
फिर इसके बाद दिया गया एक विद्यार्थी परीक्षा में अंतिम स्थान पर आने से बचने के लिए अध्ययन से कर रहा है या किस तरह के लक्ष्य का उदाहरण है। तो इसका आंसर हो जाएगा एक विद्यार्थी परीक्षा में अंतिम स्थान पर आने से बचने के लिए अध्ययन कर रहा है या परिहार उन्मुख प्रदर्शन लक्ष्य है, एवोडेंस ओरिएंटेड परफॉर्मेंस गोल्स का उदाहरण है। इसकी यह विशेषता है कि एक प्रदर्शन परिहार उन्मुखीकरण उन व्यक्तियों का वर्णन करता है जो अक्षम दिखने से बचने का प्रयास करते हैं और अपने साथियों की तुलना में कम सक्षम होने के कारण से सहज उपलब्धि की उपस्थिति पैदा करते हैं। प्रदर्शन लक्ष्य नकारात्मक प्रभाव की भविष्यवाणी चुनौती से बचते हैं और खराब उपलब्धि के कारण उपलब्धि के परिणाम हैं। प्रदर्शन से दृष्टिकोण से उन्मुखीकरण से उन्मुखी वाले लोग सकारात्मक सुदृढ़ीकरण और प्रतिक्रिया चाहते हैं। ठीक है, तो ये हमारा हो गया जो CDP question है और ये है डेट 11 मतलब कि 11 जनवरी 2022 का पूरा कंप्लीट। ठीक है, तो अब हम लोग देखिए मैथ्स का भी मैंने डाल दिया है, आप लोग देख लें, क्योंकि मैथ्स के क्वेश्चन में जो पेडागॉजी आ रही है वो थोड़ी सी टफ आ रही है। पेडागॉजी भी प्लस कैलकुलेशन वाले जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो भी थोड़े से टफ है। ठीक है, बट प्रैक्टिस करेंगे तो टफ नहीं होगा। एक एग्जांपल आप लोगों ने देख ही लिया कि प्रैक्टिस करते रहिए और टाइम बचा के सॉल्व कर लीजिए। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।